गुड मॉर्निंग, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Gs STUDY 94 में और दोस्तों मैं यश। तो दोस्तों, भारत जैसे देश में इस समय एक तरह से कह रहे हैं दुनिया का सबसे बड़ा पर्व चल रहा है। इस समय जानते हैं दुनिया का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन है? इस समय दुनिया का सबसे बड़ा जो लोकतांत्रिक देश है वो भारत है, ठीक है। और इस समय जो पर्व की बात हो रही है वो है आपका लोकसभा का चुनाव। लोकसभा का चुनाव 2024, ये जो है 19 अप्रैल से 1 जून तक चलेगा और 4 जून को मतगणना होगी और ये पूरा तरह से 7 फेज में होगा, 7 चरण में होगा। अब ऐसे में पूरी तरह से जो आशंका व्यक्त की जा रही है, हालाँकि ये आशंका हमारे और आपके द्वारा नहीं की जा रही है, अमेरिका की जो सबसे दिग्गज, सबसे बड़ी कंपनी है माइक्रोसॉफ्ट, उन्होंने पूरी तरह से सतर्क और मतलब एक तरह से चेतावनी लहजे में चीन को कहा है कि भारत जैसे देश को बहुत ही सतर्क होने की आवश्यकता है और चाइना जैसा देश किस प्रकार से भारतीय लोकसभा चुनाव में हस्तक्षेप कर सकता है। सोचिए, हालाँकि ये पहली बार नहीं है कि चाइना जैसे देश के ऊपर किसी देश ने, किसी देश की बड़ी कंपनी ने दोषारोपण किया है। मुझे लगता है चाइना में जितने भी, कहने का मतलब जो भी इक्विपमेंट बन रहे हैं, उनका पहले किसी भी देश में यदि भेजा जाता है, वो परचेज करता तो बहुत बारीकी नजर से देखता है, क्योंकि उन्हें डर है कि चाइना जैसा देश कहीं हमारे यहाँ की जो निजता है, जो प्राइवेसी है, उसको खंडित तो नहीं कर देगा, उसका उल्लंघन तो नहीं कर रहा है। अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि अमेरिका और मैक्सिको के तट पर बड़े-बड़े बैलून के माध्यम से उनके सुरक्षा में सेंध लगाने का प्रयास कर रहा था। ये किसी न किसी देश के लिए नेशनल सिक्योरिटी की बात होती है, उनके लिए थ्रेट की बात होती है। सोचिए, उसके बाद जब अमेरिका जैसे देश ने कहा कि भैया ये सब क्या है, ये सब तुम्हारे चाइनीज जो उत्पाद हैं पूरी तरह से हाईटेक कैमरा पूरा लगा के लैस होके घूम रहे हैं, हमारे सीमावर्ती जो है जो डेमोग्राफी है उसका पूरी तरह से अवलोकन कर रहे हैं, वहाँ की जियोग्राफी का अवलोकन कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये खतरे की निशानी है। चीन जैसा देश बोला कि अरे भैया भटक गए होंगे। सोचिए, उसको पॉलिसी को देखिए। मान लीजिए आपका परिवार या परिवार से बाहर किसी से भी मतभेद है, लड़ाई झगड़ा है, यदि वो चोरी चुपके हाईटेक कैमरा लगा के आपके घर के दीवार के पीछे आपकी सारी गतिविधियों पर नजर रखे, तो आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी उनके लिए? ये आपके लिए भी भय पैदा कर देगा और आप उनसे सतर्क हो जाएँगे। इसके लिए आप तमाम तरह के केस मुकदमे सब कर सकते हैं। ऐसे ही अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय भी है, आप जाकर चाइना जैसे देश की बातें वहां पर बता सकते हैं। अभी जानते हैं ताइवान में चुनाव हुआ है और ताइवान में चुनाव पूरी तरह से वहां की जो राजनीतिक पार्टियां थी उन्होंने कहा कि भैया ये निष्पक्ष कहीं से भी चुनाव नहीं है। चीन जैसा देश पूरी तरह से इसमें दखलंदाजी दे चुका है, कहीं सैन्य कार्रवाई के माध्यम से, कहीं पूरी तरह से पैसा झोंक दे रहा है, कहीं पॉलिटिकली दबाव बनाया जा रहा है, इस प्रकार से वहां पे चुनाव हो रहा है।
और बार बार ये आरोप लगता है चाइना जैसे देश के ऊपर कि कुछ इर्द गिर्द जो उसके छोटे छोटे देश हैं उन पे किस प्रकार से आज भी अंग्रेज़ तो चले गए, फिर भी जो उसकी नीति है, जो पॉलिसी है, आज भी औपनिवेशिक राष्ट्र बना रखा है चाइना जैसा देश। पहले क्या करता है, आपके यहाँ आएगा, ये प्रलोभन देगा कि हमारे यहाँ आइए, आपको जिन चीज़ों की आवश्यकता है हम आपके देश में बुनियादी जो जरूरतें हैं उसको पूरा करेंगे, और आपको इतना ज़्यादा पैसा दे देगा। उसके बाद जब उसी पैसे की रिकवरी के लिए आपसे बात करने लगेगा तो पता चला कि आपकी पूरे सिस्टम को ही उसने हैक कर लिया है, जमीनें आपकी लीज पर ले लेगा, उसके बाद वहां पर अपना सैन्य संगठन बनाएगा, चौकियों का निर्माण करेगा और पूरी तरह से उस इर्द गिर्द के क्षेत्र में अपना नियंत्रण रखेगा। सोचिए, यहाँ तक कि कनाडा जैसे देश ने भी कहा है कि जो हमारे यहाँ इससे पहले का जो चुनाव हुआ था, पाकिस्तान और चाइना एक दोनों मिलकर किस प्रकार से कनाडा जैसे देश में भी चुनाव को प्रभावित करने का प्रयास किया गया, वहां के परिणामों को बदलने का प्रयास किया गया। इस प्रकार के उनके ऊपर आरोप लग रहा है। और भारत जैसे देश को और भी सतर्क होने की आवश्यकता है, इसलिए क्योंकि आपको भी पता है आजकल एआई, एआई का मतलब होता है artificial Artificial Intelligence, इसका मतलब हुआ कृत्रिम बुद्धिमत्ता, ठीक है, कृत्रिम बुद्धिमत्ता। और इस समय मैं आपको बता दूं, ये सबसे हाई लेवल का जो है तकनीक है। इसमें क्या है, ये सीखने की जो इनके अंदर प्रणाली है वो बढ़ेगी, सोचने समझने की भी इनके अंदर ताकत है, और किस प्रकार से एआई के माध्यम से आपके चेहरे को हूबहू ऐसा दिखा दिया जाएगा। रश्मिका मंदाना थी ना, रश्मिका मंदाना का जब कोई महिला वीडियो पोस्ट करती है हूबहू उन्हीं की शक्ल की तरह, उसके बाद मानो पूरी तरह से सोशल मीडिया पे बाढ़ आ गया। और हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी सतर्क हो गए कि इस प्रकार के विषय जो है भारत जैसे देश के लिए भ्रम उत्पन्न कर सकते हैं। तो इन्हीं सारी चीज़ों का वो सहारा लेगा। कैसे? आपकी वॉइस का क्लोन बनाएगा, पता चला क्लोन बना दिया, उसके बाद डीप फेक। डीप फेक ऐसा होता है कि आप ही की तरह हूबहू आपका चेहरा बना दिया जाएगा, पूरी जो एक्टिविटी है, जो फिजिकल अपीयरेंस है, ठीक एकदम डिट्टो लगेगा कि आप ही हैं। उसके बाद चुनाव के जो नतीजे हैं उसको प्रभावित करने के लिए वो सर्वे करा सकता है और आपको कमांड कर सकता है गलत जो इररिलेवेंट मैसेज है कि उनको आप फॉरवर्ड करिए, हमारे देश में एक तरह से निगेटिव माहौल बने, यहाँ पे धार्मिक उन्माद हो, जातिगत हिंसा हो। ऐसे में चाइना जैसे देश को अथाह फायदा होगा। फायदा क्यों होगा? क्योंकि इस समय चाइना जैसा भी देश जानता है कि यदि मेरे विस्तारवाद नीति को कोई रोकने वाला है, ठीक है, तो एशिया में कोई और देश नहीं है सिवाय भारत के, क्योंकि भारत जैसे देश को पश्चिमी देशों से पूरी तरह से योगदान मिला है, सहयोग मिला है। इस वजह से भी ये जानता है कि यदि मेरे मन मुताबिक कोई यहाँ पर कोई पार्टी जीतती है तो मेरा करेंगे, उसके बाद मैं फिर भारत जैसे देश पे राज करूंगा। इसीलिए आप लोग सतर्क रहें। इस बार जब आप मतगणना स्थल पर जाएं तो सही कैंडिडेट को मतदान करें, जिससे हमारे देश की सीमा सुरक्षित रहे। हमारे देश में रोज़गार मिले, हमारे देश की सेनाओं का बलिदान निरर्थक ना हो। ये सारी बातों पर आप ध्यान देखिएगा कि किस प्रकार से गलवान घाटी में चाइना जैसे देश ने हस्तक्षेप किया, डोकलाम जैसे मुद्दे को लेकर चाइना जैसे देश ने भारत जैसे देश के साथ झड़प किया। हालाँकि किस प्रकार से हमारे देश के नेताओं ने चतुराई से इसको अपने कब्जे में लेकर एक मिसाल कायम की। अब ये देखिए, कभी भी नहीं चाहेंगे कि कोई ऐसी सरकार यहाँ पे हो जो बहुमत में हो। जब सरकारें बहुमत में होगी तो खुलकर कोई किसी प्रकार का भी निर्णय लेंगी जो कि हमारे देश के लिए वो खतरा होगा। और ऐसे में ये कभी भी नहीं चाहेंगे, ऐसे ये क्या करेंगे, ये तोड़ेंगे हमारे ही देश के अंदर जितनी भी राजनीतिक पार्टियाँ उनको तोड़ेंगे, क्षत विक्षत करेंगे। उनका उद्देश्य यही रहेगा कि यहाँ त्रिशंकु की सरकार बने, सब एकदम अनियोजित तरीके से हो। ये इस प्रकार दखलंदाजी कर रहे हैं, इससे इनको बहुत फायदा होने वाला है। क्योंकि कहीं ना कहीं हमारे देश के यदि नेतागण कहते हैं कि जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है हम उसे लेकर रहेंगे, तो इनके अंदर दर्द होता है। क्योंकि जो चाइना पाकिस्तान सीपीईसी जो है, चाइना पाकिस्तान जो इकोनॉमिक कॉरिडोर बनाया जा रहा है वो क्या है, वो पूरी तरह से अवैध निर्माण है। ये जो ग्वादर बंदरगाह का निर्माण कर रहे हैं वो रास्ता हमारे यहाँ से लेकर जा रहे हैं। याद रखिएगा, जब कभी भी कोई भूमि दो लोगों के बीच में विवादित हो तो तीसरा व्यक्ति उस पर किसी प्रकार का निर्माण नहीं कर सकता। पर चाइना जैसे देश ने इन सारी चीज़ों को दरकिनार करके उसमें उसने निर्माण किया तो उसने गलत किया। तो उसे चाहिए कि ऐसी सरकार बने कि कल को मैं उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में भी सड़क का निर्माण कर दूं, कोई बोलने वाला ना हो। इस प्रकार की इनकी जो है नीतियां हैं। और आज आपको भी पता है कि किस प्रकार से भारत जैसे देश को ये पूरे चारों तरफ से घेरने का प्रयास कर रहा है। श्रीलंका में हमने एक द्वीप दिया था दोस्ती यारी में, अब श्रीलंका ने पैसे के कर्जे में जब आ गए तो उसको लीज पे दे दिए। अब वहाँ अपनी सैन्य चौकियाँ बना रखा है। हमारे जब तमिलनाडु वगैरह जो भी दरिया किनारे के जो भी राज्य हैं, जो मछली पकड़ने के लिए जाते हैं तो कभी कभार भटक जाते हैं तो उनको वो बंद करवा देते हैं, उनको जो है यातनाएं देते हैं। सोचिए, तो कहीं ना कहीं हमें घेर रहा है। म्यांमार को प्रलोभन देकर जो है पैसा फूक कर वहाँ पे चौकियाँ बना रहा है। नेपाल को भी इस समय गिरफ्त में ले रहा है। तिब्बत को पूरी तरह से उसने ले ही रखा है। इधर फिर बीच में आपने देखा होगा कि अरुणाचल प्रदेश जो हमारा राज्य है उसके लिए अलग से नक्शा पास किया है कि भैया ये तो हमारा है। सोचिए, ये तो अक्साई चीन का इलाका है। और हालाँकि एक दो बार नहीं, जो आपका तिब्बत है, तिब्बत से तमाम नदियां जो हैं प्रवाह होकर हमारे भारतीय राज्यों में प्रवेश की हैं। अब वो क्या करता है, सैकड़ों सैकड़ों गैर तरीके से उसने बांध बना रखे हैं। और जानते हैं अगर जिस दिन अगर ये सैकड़ों बांध अगर एक बार में छोड़ दिया ना, भारत जैसा देश पूरी तरह से बह जाएगा, यहाँ पर अस्थिरता हो जाएगी। तो एक तरह से ये भी उनका बहुत बड़ा हथियार है। ऐसे चीज़ों पे हमें जो है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में, अंतर्राष्ट्रीय बिरादरी में जाके हमें अपनी बात प्रमुखता से रखनी चाहिए और लोगों तक बताना चाहिए कि ये अगर गलत नहीं होता चाइना जैसा देश, तो किस प्रकार से जबरन तिब्बत जैसे राष्ट्र को उसने वहाँ पे इतने निर्मम तरीके से हत्या किया और हथियार लिया। तो ये हमारा शत्रु देश है, ये पूरी तरह से इसका यही एक ही विजन रहेगा कि लोग, जो हमारे यहाँ लोकसभा का चुनाव है सही तरीके से ना हो, यहाँ पे उन्माद हो जाए, हिंदू मुस्लिम के नाम पे ये ऐसे ऐसे सर्वे कराएगा, ठीक, डीप फेक वीडियो बनाएगा कि कट्टरता लाओ, एक दूसरे के मारा, ये काटो वो मारो, यही इसकी प्लानिंग है। इसलिए आप और हमारी जिम्मेदारी है, यदि इस प्रकार का विषय वीडियो कुछ भी आए आपके पास सामग्री, तो फॉरवर्ड करने से पहले उसे एक बार क्रॉस चेक कर लीजिएगा, या फिर तमाम तरह के एप्लीकेशंस हैं जहां पर आप वीडियो जैसे ही अपलोड करेंगे आपको फैक्ट पता चल जाएगा ये ओरिजिनल कंटेंट है या फेक कंटेंट बनाया गया है। इन चीज़ों का सावधानी से आप लोग ध्यान रखिएगा, यही हमारे और भारत जैसे देश के हित में रहेगा। तो आज के लिए इतना ही, नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।